नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं चहान वीडियो और इस वीडियो में हम बात करेंगे सेप्टेंबर एक्जाम 2020 के बारे में उसके रिलेटेड इंपोर्टेंट कोस्चन के बारे में आपका हॉल टिकट कब आने वाला है डेट सीट में जो फर्स्ट येर और सेकंड येर क सेप्टेंबर में ही एक्जाम देना होगा और फाइनल इयर के बैक एक्जाम कब होंगे तो इन कोस्चन के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे इसलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखें चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इस वीडियो को लाइक जरूर करें और हॉलटीकट जो होता है वो इगणो की website पर release किया जाता है जिसको आपको online download करने के बाद उसको print करना होता है तो हॉलटीकट जो होगा वो आपका 10 September से पहले आपके पास होगा यानल की 8 September यं 9 September को आपके पास आपका hall ticket आ जाएगा इगणो की website साइट पर रिलीज क्यार दिया जाएगा और उसके बाद फिर आप हॉल टिकट को देख का डाउनलोड कर पाएंगे 8 सेप्टेमबर या 9 सेप्टेमबर को आपको पास आपका हॉल टिकट आ जाएगा उसके बाद दूसरा important question है final year student के लिए कि final year student के third year के exam अगर सेप्टेमबर में होने वाले हैं तो back exam कब होंगे back exam या यू कहें reappear exam जो first year और second year में आप fail हो गए थे या फिर नहीं दे पाए थे उन exam को लेकिन आप देना चाहते तो अब कब दे पाएंगे तो final year student जो हैं उनके back subject के exam और reappear के exam जो भी कहना आप चाहें उनके exam भी September में ही होंगे यानि कि September में final year student अपने final year के exam तो देंगे ही final year के subject के exam तो देंगे ही साथ में देंगे अपने back exam अगर first year का second year का उनका कोई छूट गया है तो उसको भी उनको September में ही देना होगा September में ही देने है और final year के exam भी उनको September में ही देने होंगे, उसके बाद तीसरा question जो सबसे important है, first year और second year के student जो लगातार पूछ रहे हैं कि date sheet जो आई है 17 September से exam की 17 September से लेकर 16 October तक जो exam चलेंगे, उनमें first year के subject भी mention है और second year subject भी mention है, उनकी exam date भी mention है, तो क्या first year के exam और second year के exam भ होने वाले हैं, तो उसके ओपर हम जान लेते हैं, first year और second year के जो subjects हैं, उनको इसलिए date sheet में mention किया गया है September date sheet में, क्योंकि जो final year student है, उनके back exam भी करवाये जाएंगे, और back exam जो उनके हैं, वो first year के और second year के subjects हैं, तो इसलिए final year student के जो back exam होंगे first year और second year के, इसलिए उन subjects को इसलिए date sheet में mention किया गया है, आपके जो first year और second year के exam होने वाले हैं, वो December में ही होने वाले हैं, जैसकि इगनु अपने notice में पहले ही clear कर चुका है, कि September का exam वो student देंगे जो कि final year में है, या फिर end semester student है, उनको ये exam देना होगा September का, और उसमें वो अपने back exam भी दे पाएंगे और साथ में ही अपने final year के subject के exam भी दे पाएंगे, इसलिए date sheet में सभी subject को mention किया गया है, सभी subject के exam September में करवाए जाएंगे, कि अगर कोई final year student अपना back exam भी देना चाहता है, तो वो दे पाए, आपके जो first year के subject और second year के subject के exam होंगे, first year student के और second year student के, वो आपको देने होंग दिसंबर में, तो इस वीडियो में इतना ही, इन तीनों question के ओपर काफी सारे comment आये थे, Instagram पर भी और YouTube पर भी, तो अब इनका answer आपको मिल गया होगा, इस वीडियो में इतना ही, वीडियो पूरी देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद,